हेलो एवरिवन लक्षे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं स्पेशल आजूगेटर की एक नई वकेंसी के बारे में जैसा कि आप नोटिफिकेशन में देख रहे हो ये वकेंसी आई हुई है किंद्रिय विजेल्य वायो से न स्थल पठिंडा में इन्होंने बताया हुआ कि ये 2023-24 के दोरान सवींदा सिक्षकों की आप सकता नुसार न्युक्ति है तू पैनल तियार करने के संबंद में साक्षतकार है तू ओनलाइन आवेदन पत्तर आमंत्रित करता है तो ये 2023-24 जो सतर है उसके लिए शिक्षकों क स्कोमर्स, बाइलोजी, कम्प्यूटर साइंस, टी-जी-टी में है इंगलीज, हिंदी, संस्कृत, सोशल साउंस, मैथ, ऑन्जाप कांज्वी, टी-चर, योगा कांशलर, तो आप देख सकते हो सबसे लाश्ट में है स्पेशल एजुगेटर एनड कांशलर घू, इन्होंने तो इमेल इमेल इन्होंने mention कि हुई है और तेरा तरिक बताई हुई है कि last date है जब आप application कर सकते हो और through email आपको application फिल करना है display of list of legible candidates for interview along with time and date of reporting on the website and notice board 16 March 2023 by 5 p.m. तो इन्होंने बताय हुआ कि जो भी legible candidate होंगे उनकी ये अपनी website और notice board पे 16 March तक list डाल देंगे श्याम 5 बजे तक तो आप देख सकते हो उसके बाद आप 18 और 20 मार्ट जो भी आपकी date होगी उसके लिए interview के लिए जा सकते हो तो जैसा कि अब देख रहे हो 13 March last date है जल्दी से जल्दी जो भी साथ ही legible है वो email के थरू application fill कर सकता है इन्होंने बताया हुआ कि जो application form है वो साथ में ही है और आप उसको download करके fill कर सकते हो और उसके लिए आपको जो भी qualification है post के लिए required वो सब होनी चाहिए आपके पास और subject combination होना चाहिए और आपको application form fill करके साथ में सभी जो भी qualification required है उनको attach करके scan करके सभी को फिर email करना है और जो कि 13 March 2023 तक all attachments should be in PDF format single file only आपको अलग अलग फोटो नहीं भेजनी है एक PDF बना के सभी जो भी application form fill करोगे उसके बाद जो भी document required है सभी की एक अच्छे से PDF बना के single file में फिर आपको mail करनी है और provisional list of eligible ineligible candidates for interview along with the interview schedule date and time of reporting में भी seen on the website notice board 16 March जैसे कि मैंने आपको पहले बताई दिया था कि यह जो भी eligible candidate होंगे उनकी list अपनी website पर notice board पर लगा देंगे 16 March तक शाम 5 बुजे तक वही candidate 18 और 20 March को फिर interview के लिए जाए और इन्होंने बोला हुआ कि जो भी salary होगी वो KVS rules के coding होगी और interview के लिए कोई TIDA नहीं दिया जाएगा तो जो जो भी साथ ही visible है जिस भी post के लिए वो भर सकते हैं साथ में आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और वाइल आइकन का बटन जरूर दबाए ताकि जो भी हमारी वीडियो हो वो समया से आपके पास पहुंच सके धन्यवाद